Hi guys, good morning, welcome to my new blog. और अभी क्या ना सात बज गए हैं और मतलब मैं जगी तो मैं काफ़ी टाइम से थी, लेकिन अभी बेड पे ही हूँ क्योंकि जय भी बेड पे ही सोया हुआ है। मैं आपको दिखाऊँ, ये सोया हुआ है जय। तो बस हम लोग अभी क्या ना आ, मम्मी जग गई हैं, बाहर गई हुई हैं और अब दूध वगैरह निकलेगा, गाय का भी दूध ही आएगा निकालने के लिए। मैं भी निकाल लेती हूँ, पापा भी निकाल लेते हैं, लेकिन वो दूध दूधिया ही निकाल के ले जाता है क्योंकि वो दूध लेके जाता है इसलिए। और इतना दूध का हम करेंगे क्या, दो लोग रहते हैं, इतनी दूध कैसे पी लेंगे। और मतलब तो फिर वो उसको देना पड़ता है और लेके चला जाता है। और घी वगैरह ही बनाते हैं, मेरी मेरे लिए बना के रखा है उन्होंने। और दही में सब कुछ खाते हैं, ऐसा नहीं है, पर दूध है, गाय देती है अच्छा खासा तो फिर दे देती है दूध दूधिया को। तो बस अब जब दूध निकल जाएगा फिर मैं बनाऊंगी चाय। और मम्मी ने झाड़ू वाड़ू निकाल दिया है। क्या ना हम ऐसे आ पाते तो एक तो ये जय कुछ करने नहीं देता मुझे काम यहाँ पे, न तो किसी पे जाता है ना कुछ रहता है। और सच में गाइस अगर कुछ टाइम के लिए आओ, जैसे महीना पंद्रह दिन के लिए आओ तो, तो बच्चे लोग खेल के रहते, और दो चार दिन के लिए आओ ना तो जाते नहीं, किसी पर काम ही नहीं हो पाता। कल इसने मुझे थोड़ा बहुत ही काम करने दिया, अन्यथा किसी पर नहीं गया जी। सुबह से शाम अपने पापा पे भी नहीं जा रहा, रोए जा रहा, रोया इतना रोया बहुत जाकर वो किसी पे जाता ही नहीं है, तो मुझे काम भी नहीं करने देता। तो बस मैं अब जाके तैयार हो यार होती हूँ, चाय वाय बना के फिर मैं करूँगी। और आज है उन्नीस फरवरी, और तो मतलब हम लोग कल जाएंगे कहीं, वो मैं आपको कल वाले ब्लॉग में पता चलेगा कि हम कहाँ जाएंगे। और आए थे जिस दिन हम लोग गए थे दीदी के यहाँ पर, छोटी वाले इनके यहाँ पर, मेरी सिस्टर इन लॉ के यहाँ पर, तो वो ब्लॉग भी मैं डालूँगी। अभी मैंने डाला नहीं है क्योंकि थोड़ा सा गाइस मेरे ब्लॉग ना लेट हो पा रहे हैं। मेरे पास ब्लॉग रख के सब डालूँगी धीरे धीरे, लेकिन डाल नहीं पा रही हूँ। और चलो क्या बोलते हैं, फिर मैं कर लेती हूँ अपना घर का काम सासू मम्मी के साथ में मिलके। तो मैं चलती हूँ बाहर, फिर मैं वो गाइस यहाँ बहुत ठंड है, वहाँ के अकॉर्डिंग वहाँ ठंड नहीं थी इतनी, तो यहाँ तो बहुत ज़्यादा ठंड है, मतलब रतलाम में इतनी ठंड नहीं रहती है। और ये है मेरा बेडरूम, दिखाऊँ मैं आपको। यह है मेरी अलमीरा, और ये है मेरी ड्रेसिंग टेबल, और ये है मेरा सोफा सेट।
और ये है मेरा बेड। और इधर की बात करूँ मैं तो पूरा सोफ़ा भर रखा है हमने, देखिए आप। और ये जो सोफ़ा जब खाली होगा ना, हम जिस दिन जाएंगे यहाँ से उस दिन खाली होगा। और क्योंकि सारे कपड़े देखो, वो साड़ी भी मेरी ऐसी पड़ी हुई है अभी। और जो मैंने चूड़ियाँ वगैरह लेके आई थी वो उसमें डब्बे में रखी हुई है। पर्स भी मेरा ऐसे लगा हुआ है। मतलब यहाँ टाइम ही नहीं मिलता। कल का दिन ऐसा था कि सब लोग मिलने के लिए आ रहे थे। कल एक तो महाशिवरात्रि थी और मैं इतने दिन बाद आई थी, तो जो होती हैं मोहल्ले की लड़कियाँ होती हैं और कुछ मतलब जानती हूँ आई हैं, किसी की मैं चाची हूँ, किसी की भाभी हूँ, किसी की मामी हूँ, तो मतलब सब लोग मिलने आए थे मुझे कल मेरे साथ। क्या हो गया, क्या हो गया है, आ जाओ। तो गाइस कहने का मतलब ये है कि जब हम गांव में आते हैं तो रिश्ते की अहमियत पता चलती है। और शहर में तुम एक कमरे में बंद पड़े रहो ना, वहाँ तुम्हारे लिए चाहे कितनी बड़ी ही तिगरी खा क्यों नहीं सही, कितने बड़े ही पैसे वाले सही, आपको कोई नहीं समझता, कोई नहीं जानता। इसलिए अगर रिस्पेक्ट मिलता है, वैल्यू मिलती है और कोई तुम्हें जानता है या फिर तुम्हें प्यार से बात करता है, वो है एक छोटा सा गांव जिसे तुम लोग बोलते हैं कि ऐसा है कि ऐसा है। मैंने जब फर्स्ट ब्लॉग डाला था तो बहुत सारे लोगों ने मुझे फ़ोन करके बोला था, रिएक्शन दिया था कि तुम क्या दिखा रही हो, गांव है ये, मतलब मतलब जो जिन लोगों ने बोला था वो लोग समझ गए, समझ जाएंगे। और क्या बोलते हैं, तो मतलब मैं उनको ये बताएं गांव है और गांव में गोबर भी मिलेगा देखने के लिए, गाय भी मिलेगी, गाय रहती घर में तो गोबर, कीचड़, मिट्टी, और ये गांव का घर है तो ऐसे सब कुछ मिलता है देखने के लिए। और गांव से अच्छा कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो जो लोग कहते हैं ना कि ऐसा ऐसा, भाई गांव में तो ये सब चीज़ें होती हैं। अगर तुमने शहर में रहना, साफ़ सफाई चाहिए तो एक कमरे में बंद पड़े रहो, वहाँ तुम्हें सफाई चाहिए है। और रही बात घर की, तो मैं अभी आपको मैंने अपना पूरा घर नहीं दिखाया है, सिर्फ आपने बाहर बाहर का देखा है। तो ये तो मेरा बेडरूम है और एक रूम इधर है और किचन है और दो रूम यानी इधर है। और पूरा इतना बड़ा आंगन पड़ा हुआ है, मतलब बहुत बड़ा कि मतलब इतने हम लोग आ गए और ये दो घर में पता ही नहीं चलता कि कौन कहाँ रह रहा है, ठीक है। तो समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो बस ये गांव की बात अलग ही होती है। गांव में जो होता है खाना पीना रहना सहना सब वो गांव शहर से, शहर उसका मुकाबला नहीं कर सकता है। गांव गांव ही होता है, शहर शहर ही होता है, ठीक है। और फैसिलिटी बात करें तो आजकल भी गांव किसी शहर से कम नहीं है, शहरों से ज़्यादा गांव में फैसिलिटी हो गई है। तो बस चलते हैं अपने उसमें। मेरा ऐसा नहीं है कि मैं किसी को हर्ट कर रही हूँ या किसी से बोल रही हूँ, मैं ऐसा नहीं है। मेरे जब फर्स्ट ब्लॉग गया तब लोगों ने मुझे बहुत बोला था कि मतलब ये तुम गाँव का क्या दिखा रही हो। अरे गाँव का ही तो लोग दिखाना चाहते हैं, आजकल देखना चाहते हैं, वो गाँव का ही तो होता है। शहर में तो बस सब लोग रह रहे हैं आजकल भीड़ भाड़ में, ना किसी को समझता है, ना कोई किसी से मिल पाता है, ना किसी के पास दो मिनट बैठने का टाइम है। लेकिन गाँव में गाँव में बस तुम किसी को पता चल जाए कि तुम आ गए हो वहाँ से, सारा काम वाम छोड़ के तुमसे मिलने आते हैं। और कल आए थे मेरे से, मैं यहाँ की बहू हूँ, मैं कहीं नहीं जाती हूँ। जब मैं आती हूँ तब मैं गेट में अंदर घुसती हूँ और जब यहाँ से निकलती हूँ तब मैं गेट पर जाती हूँ, अंदर मेरा कोई काम नहीं है, क्योंकि हम मैं यहाँ की छोटी बहू हूँ अपने घर की। तो देखिए, लेकिन एक होता है ना मन पर बात करने, आखिर मैंने कभी बात नहीं की उनसे। तो मतलब सब लोग ऐसे आती हैं, लड़कियाँ हैं और मेरी कुछ ननद से लगती हैं, वो सब मिलने के लिए आती हैं। कोई कहता है चाची आ गई, कोई कहता है भाभी आ गई। ये रिश्ते अगर कोई कहता है ना मुँह से गाइस, सच बता रही हूँ, एक अलग से एकदम अंदर से एकदम फीलिंग होती है, लगती है कि सारी दौलत दुनिया की तुमने पा रखी है। किसी की भाभी, किसी की चाची, किसी की मामी, किसी की बहू और किसी की मतलब क्या बताऊँ मैं, देवरानी, किसी की जेठानी। एक अंदर से खुशी खुशी सी मिलती है कि वाह, ये होते हैं रिश्ते तो देखे जाए देखा जाए मायने में तो। क्योंकि बंद कमरे में पड़ा है कोई नहीं, सिर्फ एक ही नाम लिया तो जो तुम्हारा नाम होता है वो कौन लेते हैं? तुम्हारे हस्बैंड जी, और कोई नाम नहीं लेते। बच्चे मम्मी मम्मी बोलते रहते हैं, बाकी तुम जो एहसास होते हैं वो सब भूल जाते हैं। तो ये तो बात ससुराल की थी। अभी मैं मायके नहीं गई हूँ, अपनी सिस्टर के यहाँ नहीं गई हूँ, वहाँ जाऊँगी, वहाँ मिल पाऊँगी आपको। तो अभी कल मुझे जाना है वहाँ पे अपनी दीदी के यहाँ पे, वो बताऊँगी, ब्लॉग भी ब्लॉग भी शूट करूँगी उसका, आपके साथ शेयर करूँगी। और फिर वहीं जाऊँगी मम्मी के यहाँ पे, तो वो सबको दिखाऊँगी। तो सच में गाइस कहने का मतलब ये जो रिश्ते होते हैं ना बहुत अहमियत निभाते हैं इस रिश्तों में। तो प्लीज़ आप गाँव का कम शहर शहर से कंपेयर मत कीजिएगा। गाँव गाँव होता है, शहर शहर ही होता है। कहने का मतलब मुझे गाँव बहुत ज़्यादा पसंद है। और मतलब मैं, मैं भी शहर में रही हूँ, उससे पहले गाँव में ही पली बली हूँ, लेकिन कुछ टाइम के लिए अपने पापा के साथ रही हूँ शहर में। बहुत सारे शहरों में रही हूँ मैं शादी से पहले। और मतलब पढ़ाई भी मैंने कुछ शहरों में की है। इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे गाँव पसंद नहीं, या फिर मैं अभी शादी करने के बाद में शहर चली गई, वो चंडीगढ़ या रतलाम चली गई तो मैं गाँव पसंद नहीं करती, ऐसा नहीं है। गाँव मुझे आज भी बहुत ज़्यादा पसंद है। चूल्हे पे खाना बनाना पसंद है, चूल्हे पे मतलब सारा कुछ करना पसंद है मुझ। मैं जब यहाँ आ जाती हूँ तो मैं गैस पे नहीं खाना बनाती, मम्मी से बोल देती मम्मी गैस पे तो हम लोग वहाँ पर डेली खाते हैं, मैंने चूल्हे पे बनाना, जो भी कुछ बनाऊँगी सब चूल्हे पे बनाती हूँ। एक मेरा शौक़ है ये बनाने का, बहुत अच्छा लगता है मुझे चूल्हे पे खाना बनाना, हर चीज़ चूल्हे बनाना। मेरी सासू मम्मी बहुत खुश हो जाती है मेरे से, बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, कहती है शायद तू पहली बार होगी जो तुझे चूल्हे पे खाना पसंद आता है। और जो आसपास जहाँ देखते हैं ना वो भी सब बोलती हैं कि यार तुम्हारी बहू कैसी है, आती चूल्हे पे खाना बनाना शुरू कर देती है। तो मम्मी बोलती है उसको शौक़ है, उसको खाना भी चूल्हे का पसंद है, इसलिए बनाती है वो। तो सच में गाइस एकदम बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर आकर के, ना आपको टीवी की ज़रूरत है ना किसी के फ़ोन की ज़रूरत है, बस दो मिनट बैठो, पता ही नहीं चलता सारा दिन आपका कहाँ से कहाँ चला गया। तो चलो मिलते हैं आपसे आगे, दिखाते चाय वाय बनाते, चाय वाय पिलाते हैं आपको। देखिए गाइस ये क्या ना आज का मौसम कैसा है बाहर में दिखाती हूँ आपको। देखिए कैसा मौसम हो रखा है पूरा। और ये मम्मी जा रही हैं हमारी, और वो दूध या दूध निकाल रहे हैं वहाँ से। और देखिए पूरा कोहरा कोहरा सा हो रखा है ऐसे करके, पूरा कोहरा हो रखा है। और ये हमारा अमरूद का पेड़ है, इस पर लगे देखो अमरूद, जो मैंने कल में दिखा रही थी आपको वीडियो में, ये इसी इसी के अमरूद थे इतने बड़े बड़े और छोटे छोटे लगे हुए हैं। और दिखाऊँ मैं आपको अंदर, देखो ये लगे हुए हैं। बंदर नहीं छोड़ते, बंदर तोड़ ले जाते हैं सारे को, थोड़ी बहुत पके तोड़ तोड़ खा जाते हैं सारे बंदर। वो ये है मेरे शिव जी बाबा, जो मैंने कल यहाँ के देखो बेर रखे, धतूरे रखे, अभी मैंने पूजा करी थी, बाहर नहीं गई थी। ओ ये हमारी मम्मी की मेथी एंड पालक, उन्होंने सब्जी वगैरह रखी है अंदर, और बेल वगैरह है वो सेम वगैरह की। और ये हमारी चारा कूटनी मशीन है, और ये हमारी बाइक है। वो इनमें अनाज भर के रखा हुआ ये साइकिल है पापा की। और देखिए एक बेडरूम, एक रूम ये है जिसमें गाय के लिए जो दलिया वगैरह होता है, खली वगैरह होती है, वो यहाँ सब भर रखी है हमने, तो इसमें भर रखा है, तो इसे सामान डाल रखा है इसमें। और एक कमरा ये है सामने, जो कि इसमें ऐसी सामान भर रखा है। और ये है पूरा यहाँ से वहाँ तक बरामदा, पूरा लंबा लंबा। और ये है हमारा दूसरा रूम। कैसे? हाँ हाँ, गर्दन में खड़ा खड़ा हो, सीधी कर गर्दन। तो गाइस ये हमारा तीसरा रूम, जिसमें ये सोए हुए हैं बाबू और बाबू के पापा। <laughs>
मेरे को बाबू मत बोला करो कृष्णा बोला करो ना।
अच्छा कृष्णा और कृष्णा के पापा सोए हुए दोनों। और देखिए कंबल ना शायद पूरा ज़मीन पे पड़ा है उधर ओढ़ने की जगह। और देखिए कैसे मतलब ओढ़ रखा है, इतना बड़ा कंबल है, फिर भी ये दोनों नहीं ओढ़ पाए। और ये हमारे मम्मी पापा की छोटा सा मंदिर जिसमें पूजा करते हैं अपनी। और देखिए सारी किताबें मिलेंगी आपको, ये है। ये क्या है? गीता।
मम्मा जी हम तो यहाँ अपना अब, अब, अब अपनी गीता छोड़ के चले गए थे ना।
छोटी छोटी बड़ी बड़ी किताब सब। हाँ तो और आपने मेरा बेडरूम तो देखा ही है।
ले लो।
और ये आ गया हमारा दूध। अब बनेगी चाय। मम्मी लेके आई है दूध, ये रहा। चाय बना लूँ मम्मी?
चाय बनाए लीजिए
ठीक है।
वो
और मैं आपको दिखाऊँ, ये तो आपने मेरा बेड हाँ हाँ। हाँ मैं चूल्हे पे गरम कर लेती हूँ ना।
चाय बामे आलू धरे बामे फिराई जाने।
कोई बात नहीं, मैं चूल्हे पे ही चाय
चाय तो बनेगी।
चाय बना दे चूल्हे पे ही, चूल्हे पे।
चूल्हे पे खोल ले।
हाँ हाँ। मैं चूल्हे पे बना रही हूँ चाय, मैं ना बना रही गैस पे। हाँ। तो मैं अब अब जला लेती हूँ मैं चूल्हा चल के अपना और मैं अब मैं करूँगी पन्नी से आग आग जला, चूल्हा जलाऊँगी, क्योंकि देखो इसमें ना अब मिट्टी का तेल वगैरह तो मिलता ही नहीं है तो मैं पन्नी से चूल्हा जला के दिखाऊँगी आपको। ये रही पन्नी और ये रहा मेरा चूल्हा। तो चलो जला देती हूँ मैं इसको। देखिए मैं जला रही हूँ इसको। मम्मी तो बोल रही थी कि गैस पे बना ले तो चाय वगैरह अपनी, बाद में साग वाग बनाएँगे तब जला लेंगे चूल्हा। मैंने कहा मैं बना लूँगी मम्मी, कर लूँगी, इतना भी नहीं हूँ मैं, मुझे आता है कि नहीं तू कर ले चूल्हे उस पर गैस पर। मैंने कहा नहीं मैं तो इस पर करूँगी आराम से खुले डुल्ले में। देखिए हो चुकी मेरी। और देखिए मैंने आग जला दी है, जल गई, देखो कर ली मैंने आग। <laughs> मैंने कहाँ जाती है बाजार में आज?
भैया कौन आ जाती आज।
हाँ पर गाँव में जो कहते हैं कि ना गाँव बेकार है, गाँव बेकार है, गाँव कितने अच्छे अच्छे होते हैं गाँव में सब।
ताप
हाँ मस्त चूल्हे चूल्हे पे हर चीज़ तापत रहो ठंडा में पूरे दिन।
जो कोट ही है कोट बना है ना।
हाँ फुल वाली और का।
आदमी पहनत नहीं लोगन पहनत।
<laughs> ना आदमी लोग के अलग अलग हैं।
ना भी हाँ।
लो मैंने आग अब मैं रख दी थी उसमें दूध। ये रख दो मैंने दूध गर्म करे हुए।
दूधी आने दो लीटर ले लो। ये लऊ ना।
ना लो? अच्छा। घर पी रही है चाय। और <laughs> ये पी रही पापा, ये पी रही है मम्मी। और वो जा रहे हैं अभी। फ्रेश है अभी कहा जाए। और ये दूसरा ये गाँव। <laughs> कहाँ जा रहा बता?
कपड़े।
कपड़े? ये ठंड लग रही है।
कपड़े तो पहले लाई गई आप मेरे वहाँ से। आप झूला झूल के टाइम।
तो गाइस मैं भी अपनी चाय पी लेती हूँ, चलो फिर चाय पी के आपसे। और मैं अपने ब्लॉग का भी यहीं एंड कर देती हूँ। तो आज का ये मेरा ब्लॉग आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। देखिए कृष्णा झूला झूल रहा है वहाँ पर।